तो hi guys, welcome to new view channel. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं realme x7 5G के कुछ ऐसे फीचर्स के बारे में, जैसे कि फिंगरप्रिंट स्पीड, एम्बिएंट लाइट या फिर जो है आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर जो मिलता है उसमें क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं। तो वीडियो का एंड तक देखते रहिए और मैं आपको इन फीचर्स के बारे में डीपली बताऊंगा। और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए। और साथ ही साथ आपको पता होगा तो realme x7 5G का हमने अनबॉक्सिंग वीडियो भी बनाया था, उसमें मैंने कुछ डिटेल्स में आपको फीचर्स भी बताए हैं कि आपको realme x7 5G के बॉक्स में क्या-क्या देखने को मिलता है। और साथ ही साथ आपको इन बॉक्स जो प्रोडक्ट्स देखने को मिलते हैं और जो फ़ोन के अंदर फीचर्स हैं वो भी मैंने उसमें कवर किया है। साथ ही साथ realme x7 5G से रिलेटेड आपको कोई भी वीडियो चाहिए तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। और अगर realme x7 5G वाली वीडियो आपको चाहिए अनबॉक्सिंग की तो आपको ऊपर आई बटन में या फिर पिन कमेंट में देखने को मिल जाएगा लिंक, तो आप वहां से जाके देख सकते हैं। तो अब बात करते हैं realme x7 5G के उन फीचर्स के बारे में जो कि आप लोग जानना चाहते हैं, जैसे कि फिंगरप्रिंट स्पीड। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फिंगरप्रिंट स्पीड कैसी है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर की। साथ ही साथ एक बार मैं आपको सेटिंग्स में जाके दिखा देता हूँ realme x7 5G के जो कि आप लोगों को डाउट्स हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एंड्रॉयड 10 पे ही अभी भी डिवाइस रन करता है, एंड्रॉयड 11 का अपडेट इसमें नहीं दिया गया। साथ ही साथ realme UI version 1 ही अभी भी इसमें रन हो रहा है। तो यहाँ पर जो है realme ui 2.0 का अपडेट जैसे ही आएगा मैं आप लोगों को अपडेट दे दूँगा। और आप अगर realme x7 5G ख़रीदना चाहते हैं तो आपको ये जो है देखने को मिलता है फ्लिपकार्ट पे और realme store पे भी। तो एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर लॉक स्क्रीन मैगजीन आप देख सकते हो और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी ऑप्शन मिलता है। तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के अंदर आप देख सकते हो यहाँ पे आपको कुछ फीचर्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि लॉक स्क्रीन में आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर मिल जाता है, क्योंकि जैसा कि आपको पता है इसमें एमोलेड स्क्रीन है तो यहाँ पे आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर मिलता है। तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के अंदर आपको कुछ फीचर्स ऐसे देखने को मिलते हैं जो कि आपको realme x7 Pro 5G में मिलते हैं, लेकिन इसमें नहीं दिए गए। तो कुछ फीचर्स जो है यहाँ पे हटाए गए हैं। तो साथ ही साथ आपको जो है लॉक स्क्रीन मैगजीन का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो आपको जो है मल्टीपल वॉलपेपर्स देखने को मिलेंगे लॉक स्क्रीन में। साथ ही साथ ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को आप डेट वाइज या टाइम वाइज अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। एक और बात मैं आपको बताऊं तो realme x7 5G dimensity 800u के साथ आता है। तो ये जो चिपसेट है मेरे को अपने हिसाब से मैं जितने देर इसको फ़ोन को यूज़ किया है अभी तक, तो मेरे को इतना ज़्यादा कोई लैग शटर देखने को नहीं मिला यूआई पे। साथ ही साथ OTG का कनेक्शन आपको देखने को मिल रहा है डिस्प्ले पे, आप देख सकते हो OTG का फंक्शन मिल जाता है। साथ ही साथ realme UI जो 1 है ना वो अभी थोड़ा सा स्टेबल हो चुका है, तो इतना ज़्यादा लैग शटर इसमें देखने को नहीं मिल रहा। और स्क्रीन रिकॉर्डिंग में आपको जो है यहाँ पे वीडियो क्वालिटी में बताऊँ तो हाई क्वालिटी तक आप कर सकते हो 1080p तक।
तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी बात है, आपकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग दी गई है, तो आप अगर गेमिंग करते हैं तो आप उसको कैप्चर भी कर पाएंगे। साथ ही साथ realme theme store भी मैंने आपको दिखा दिया, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो वही आपको नॉर्मल थीम्स देखने को मिलते हैं जो कि realme UI version 1 में आते हैं। तो realme x7 5G का जो ये कलर वेरिएंट है, स्पेस ग्रे वेरिएंट, आपको काफ़ी पसंद आएगा। मेरे को पर्सनली काफ़ी पसंद आया और नेबुला कलर से भी ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है। कुछ लोगों को नेबुला कलर वेरिएंट काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, तो अभी स्टॉक में वो अवेलेबल नहीं है। साथ ही साथ इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर से कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।